आज की वीडियो में हम आपको जिंको वीट सिरफ के बारे में जानकारी देंगे इस वीडियो में जानेंगे कि इस सिरफ का इस्तिमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है इसको कितनी मात्रा में इस्तिमाल करना चाहिए इसके डोज के बारे में इसकी market price कितनी है इसके composition, side effect इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे तो वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको जिंको wheat syrup के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके तो जिंको wheat syrup इसके market price की बात करें तो 165 रुपए इसकी market price है और ये 200 ml की packing में आता है इसकी जो market price है समय के साथ साथ कम्याजादे हो सकती है और इसके company की बात करें तो इसको Apex Laboratories Private Limited Company के द्वारा बनाया जाता है तो आईए जान लेते हैं इसके composition के बारे में तो इसमें multi vitamins और multi minerals होते हैं और आईए जान लेते हैं इसके uses के बारे में जिंको wheat syrup का इस्तिमाल किन-किन समस्याओं में किया जाता है तो जैसा कि इस syrup में multi vitamin और multi mineral होता है तो यह एक बहुत ही ब्रतिन nutritional supplement है जो कि हमारे सरीर में पोशक तत्तों की कमी को पूरा करता है तो शरीर में कमजोरी आ गई हो, खून की कमी हो गई हो इसके अलामा थोड़ा सा काम करने पे आलस मसूस होता हो थकान मसूस होता हो तो इन सब को ठीक करने के लिए इसका इस्तिमाल किया जाता है पोशक तत्तों की कमी के करण शरीर दुबला पतला हो गया हो अड़ियों में कमजोरी आ गई हो या अड़ियों में दर्द हो रहा हो इसके अलामा वजन कम हो गया हो तो इन सब को भी पूरा करने के लिए इसका इस्तिमाल किया जाता है इस सिरप को इस्तिमाल करने से भूख भी अच्छी तरह से लगता है बोजन भी पच जाता है इसके अलावाई शिरप का इस्तिमाल प्रग्नेंसी के दोरान भी किया जाता है प्रग्नेंसी के दोरान में इलाव में खून की कमी हो जाती है कमजोरी आती है तो इसको दूर करने के लिए इसका इस्तिमाल किया जाता है इस सिरफ को इस्तिमाल करने से रोग प्रद्योधक छंता भी बढ़ती है जिससे कि सरीर को विमारियों से लड़ने में मदद मिलता है तो इस प्रकार से ये बहुत ही बहतरीन सिरफ है जो कि हमारे सरीर में पोशक तत्यों की कमी को पूरा करता है और पोशक तत्वों की कमी से जितनी समस्याइं होती हैं उनको ठीक करता है तो आईए जान लेते हैं इसके डोज के बारे में जिंको वीट सिरप को कितनी मात्रा में इस्तिमाल करना चाहिए तो इस सिरप को एक अट्रेल डिबेक ती 5 ml सुबह और 5 ml साम खाना खाने के बाद ले सकते हैं और अगर चोटे बच्चे हैं तो उनको ठाई एमेल सुबह साम दिया जा सकता है तो इसको लेने से पहले अपने डाक्टर से परामर्श ज़रूर ले लेना चाहिए तब ही इसका इस्तिमाल करना चाहिए क्योंकि डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग-अलग होता है और कितने दिन इस्तिमाल करना है यह समच्चा के उपर निर्भर करता है तो डाक्टर आपको जितनी मात्रा में कहें उतनी मात्रा में इसका इस्तिमाल करें कि किसी किसी को हो सकते हैं सभी को नहीं होते हैं तो ये थी हमारी आज की जानकारी जिनको विट सिरप के बारे में तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें सेर करें और हमारे चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें